Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो प्यारे बच्चों और दोस्तों, आज जो पेपर था आपका CLASS TWELFTH ओके MP BOARD का 2022 एंड 23 सेशन का जो पेपर मैथ्स का था, आज वो संपन्न हो चुका है। ओके, और अब हम यहाँ पर कर रहे हैं इस पेपर का एनालिसिस। तो ये आपका सेट ए है, ऐसे ही आपके पास set B, C, D set होंगे। आइए मैच करते हैं कि इसके आंसर्स क्या-क्या हैं। सबसे पहले हम पार्ट वन उठाते हैं इसमें, जिसमें हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लेंगे और वन बाय वन हम सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का सोल्यूशन यहाँ पर देखने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पहला पार्ट देखिए। पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में है, तो मैं दोनों ही एक तरीके से बताऊंगा आपको, और आप देखिएगा क्या कह रहा है क्वेश्चन। पहला कह रहा है कि f x equal to f x द्वारा फलन आर से लेके आर में। तो बहुत ही सिंपल है, देखिए f x equal to f x को हम लिख सकते हैं क्या, y is equal to f x, और इसको आप ड्रॉ करेंगे, जब इसको आप प्लॉट करोगे ग्राफ में तो ये इस तरीके से जाएगा, मतलब x का मान कितना जा रहा है माइनस इन्फिनिटी से लेके प्लस इन्फिनिटी की तरफ, और y का मान भी कितना जा रहा है माइनस इन्फिनिटी से लेके प्लस इन्फिनिटी की तरफ। इसका मतलब कैसा है ये, ये एकाकी भी है और आच्छादक भी है, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, ये एकाकी भी है और आच्छादक भी है। देखिए तो यहाँ पर, अ, y is equal to f x है, प्रदत्त फलन जो है आर से आर में, ओके, एकाकी आच्छादक है, तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, f is one one and onto. चलिए अगला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, tan inverse root three minus sec inverse minus root two. तो देखिए बहुत ही आराम से इसको आप कर सकते हो। टेन इनवर्स रूट थ्री कितना होता है, डायरेक्टली होता है, इसका वैल्यू होती है पाई बाई थ्री, और minus sec inverse minus root two में आप फॉर्मूला लगा दीजिए pi minus sec inverse two का, ओके, तो ये कितना हो जाएगा पाई बाई थ्री और माइनस में पाई माइनस सेक की वैल्यू टू कहाँ पर हुआ करती है, पाई बाई थ्री पे होती है, ओके, सो कितना हो जाएगा pi by three, three pi minus pi, मतलब कि कितना हो गया, ये हो गया two pi by three, okay, so कितना आएगा इसका आंसर, इसका आंसर आएगा b minus pi by three, correct answer इसका होगा b minus pi by three. ये भी आपको वन मार्क्स मिल गए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन आपके पास में दिया गया है, ए दिया गया है और A transpose equals to I, तो ये सैंपल पेपर यानी कि, अ, सैंपल पेपर जो जारी किए गए थे उनका क्वेश्चन है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। देखिए A plus A transpose A का परिवर्त आव्यूह बराबर आई दिया गया है, तो पहले ए लिख लीजिए और फिर ए का ट्रांसपोज कर दीजिए। तो कैसे सॉल्व होगा देखिए, इसको हम सॉल्व करते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे मैंने ए लिख दिया है, ए देखिए क्या है, कॉस अल्फा है और माइनस साइन अल्फा है, यहाँ पे है साइन अल्फा और यहाँ पर है कॉस अल्फा। तो ये तो हो गया ए, और ए का ट्रांसपोज मतलब ये हो जाएगा कॉस अल्फा और ये हो जाएगा कितना माइनस साइन अल्फा, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा साइन अल्फा और ये हो जाएगा cos alpha. Okay, equals to किसके इक्वल है, आई के इक्वल, मतलब one zero zero one, one zero zero one. यदि आप इसको ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा देखिए, चलिए इसको मैं सॉल्व करके ही बता देता हूँ, बेटर रहेगा इसको अपन सॉल्व कर दें तो आराम से ये समझ में आएगा। ठीक है, तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं।
यस, ये देखिए, ये हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ है। ओके, सो आपके पास में ए प्लस ए ट्रांसपोज आप कर दीजिए, तो ए आपके पास में कितना है, ए आपके पास में दिया गया है, मैं सीधे ए प्लस ए का ट्रांसपोज करूँगा। ए प्लस ए का ट्रांसपोज देखिए कितना आ जाएगा, ए आ जाएगा आपके पास में कॉस अल्फा है, माइनस साइन अल्फा है, और यहाँ पे है साइन अल्फा, और यहाँ पे है कॉस अल्फा, ठीक है ना। और ए ट्रांसपोज आपके पास कितना आ जाएगा, ए ट्रांसपोज आपके पास cos alpha minus sine alpha और साइन अल्फा, और यहाँ पर कितना है कॉस अल्फा है, ठीक है ना। यस, ये आपका हो गया ए ट्रांसपोज। ऐड कर दीजिए, इक्वल टू कितना दिया गया है आई, आई मतलब one zero zero one, two cross two के ऑर्डर का मैट्रिक्स है। Cos alpha plus cos alpha कितना हो जाएगा, टू कॉस अल्फा, ये हो गया जीरो, ये हो गया कितना जीरो, और ये हो गया टू कॉस अल्फा। ओके, अब देखिए यहाँ से कंपेयर कर दो इसको, वन जीरो जीरो वन, तो कितना आ जाएगा देखो two cos alpha equals to one, यानी कॉस अल्फा इक्वल टू कितना वन अपॉन टू, और cos alpha equal to one upon two आ चुका है, मतलब cos alpha equal to cos pi by three, यानी sixty degree. So answer alpha equal to pi by three, जो कि ऑप्शन में प्रेजेंट है। I think alpha equal to pi by three, yes option number B इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। चलिए, और ये तो मैंने कहा ही था कि आपको आना ही आना है, हंड्रेड परसेंट ये आपको पता था कि आएगा। इसका फॉर्मूला होता है कि determinant of five A is equals to determinant of five to the power, sorry यहाँ पर कितना आ जाएगा, five to the power n determinant of A. Okay, ये था इसका rule, five to the power n determinant of A. तो ये कितना हो जाएगा देखिए, यहाँ पर आपके पास पाँच की पावर दो, ऑर्डर कितनी इसकी टू क्रॉस टू है, तो पाँच की पावर दो और डिटर्मिनेंट ए दिया है, तो इसका आंसर कितना हो गया पच्चीस ए। तो फर्स्ट पार्ट इसका आ गया कितना यहाँ पे पच्चीस ए आ चुका है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि पी ए और पी बी दिया गया है, तो पी ए कंडीशनल बी, भाई साफ आंसर है, परिभाषित नहीं, क्योंकि पी ए अपॉन बी जो आएगा वो होगा P A intersection B upon P B, और पी बी का मान कितना दिया गया है शून्य दिया गया, तो जब आप यहाँ पर शून्य पुट करोगे तो समथिंग अपॉन जीरो परिभाषित नहीं आंसर आ जाएगा। ये क्वेश्चन तो बहुत ही आसान है। एक्स इंटू एक्स कितना हो गया एक्स स्क्वायर, ये कितना हो गया थर्टी सिक्स, तो x square equal to thirty six equal to zero है। So x square equal to thirty six, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा प्लस माइनस सिक्स, ठीक है ना। तो करेक्ट आंसर इसका बी हो जाएगा प्लस माइनस सिक्स, ठीक है ना। So here the answer is B plus minus six. चलिए ये तो हिंदी मीडियम के बातें होंगी, इंग्लिश मीडियम में भी क्वेश्चन देख लीजिए, जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं उनको भी यहाँ पे देखना पड़ेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर मैंने फर्स्ट बताया था, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बी हो गया था, देन क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर यहाँ पे कितना आया था, I think pi by three, pi by three minus two pi by three, that is equals to minus pi pi by three minus two pi by three, एक सेकेंड, आंसर में मैंने यहाँ पर किया था ना, हाँ पाई बाई थ्री आया था शायद, एक सेकेंड रुकिए, yes pi by three. So answer कितना आया था हमारे पास में, पाई बाई थ्री आया था, ठीक है ना, हाँ। So answer equals to pi by three इसका हो गया था। देन इसके बाद इसका आंसर कितना आया था, ट्वेंटी फाइव ए मॉड में, ये ट्वेंटी फाइव ए, और ए अपॉन बी क्या था, not defined, and here equal to plus minus six. चलिए तो ये हो गया डन। अब अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। यस, यहाँ पर ये क्वेश्चन आपके सामने दिए गए हैं, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो ये क्वेश्चन है y is equal to under root of root e की पावर x का पावर रूट एक्स है। देखिए कैसे करते हैं इसको सॉल्व, इसको ले चलते हैं और सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। डिफ्रेंशिएशन का क्वेश्चन है। ये देखिए, ये आपके सामने क्वेश्चन दिया गया है, y is equals to y equals to y equals to under root of e की पावर रूट एक्स। ओके, देखिए तो कई तरीके इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के, आप इसको लॉग में भी ले सकते हो, ठीक है ना। तो मैं बेस्ट तरीका बताता हूँ, लॉग ले लो, लॉग से जल्दी हो जाएगा इसलिए। सो, आप इसको y is equal to, आप इसे क्या लिखिए, e की पावर रूट एक्स की power one by two. Okay, आप इसने इसे क्या लिख दिया आपने, वन बाई टू, ठीक है ना, ठीक है। अब देखिए, अब आप ये देखिए पावर में है रूट एक्स है और ये वन बाई टू है। आपने एक फार्मूला पढ़ा होगा, ए की पावर m की power n that is equal to a की पावर m into n, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, y is equal to e की पावर, ये हो जाएगा root x into one upon two, मतलब रूट एक्स बाई टू, ये हो गया रूट एक्स बाई टू। अब आप एक काम करो, इसका लॉग ले लो, है ना। तो log of y is equal to log of e की power root x by two, ठीक है ना। तो आपने इसका लॉग ले लिया, तो क्या हो जाएगा, देखो ये हो जाएगा log y equals to root x by two बाहर आ जाएगा और ये केवल क्या बचेगा अंदर में, लॉग ई। लॉग ई की वैल्यू कितनी होती है, लॉग ई की वैल्यू वन होती है। सो, क्या बन गया अल्टीमेटली, ये मैं यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ, थोड़ी जगह है मेरे पास। तो ये अल्टीमेटली क्या बन गया, ये ये बन गया log y equals to log of y equals to under root x by two, ठीक है ना। चलो अब इसको डिफरेंशिएट कर दो, लॉग तो हट चुका है, तो लॉग y का डिफरेंशिएशन करोगे one upon y d y by d x is equals to one upon two, और रूट एक्स मतलब क्या होता है, एक्स की पावर वन बाई टू, इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो कितना आएगा एन, यानी वन अपॉन टू एक्स की पावर एन माइनस वन, यानी one upon two minus one, तो ये कितना आ गया one upon y d y by d x is equals to हो गया वन अपॉन फोर और एक्स की पावर में माइनस वन बाई टू, ठीक है ना। सो वन अपॉन फोर और इधर पे कितना आ गया, रूट एक्स आ गया, ठीक है ना। ये हो गया one upon y d y by d x. तो d y by d x की वैल्यू निकाल दो कितनी आएगी, तो d y by d x is equals to हो जाएगा वाई और ब्रैकेट में इधर कितना आया है, इधर आया है one upon four root x, one upon four root x. Y की वैल्यू रख दो, वाई की वैल्यू क्या थी आपके पास में, ये थी वाई की वैल्यू, ई की पावर Root x by two okay e की power root x by two तो आंसर ई की power under root x divided by two okay और whole divide by four root x ये इसका आंसर बनेगा। ओके बड़ा अद्भुत सा क्वेश्चन दिया है। ई की power under root x by two divide by four root x ये इसका क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा आपके पास में, ठीक है ना? तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? इसका आंसर में आ जाएगा ई की पावर ई की पावर में under root x divide by two और divide by four root x, ये इसका आंसर आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। वृत्त के, ये तो बहुत ही बार आया था, त्रिज्या के सापेक्ष में। तो त्रिज्या के सापेक्ष में पाई आर स्क्वायर का पहले क्या करते हो? डी बाई डी आर कर देते हो बेटा पाई आर स्क्वायर. तो इसको डिफरेंशिएट कर दोगे तो पाई आर स्क्वायर के रिस्पेक्ट में कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा टू पाई आर, है ना? ये हो गया, सॉरी, ये हो गया कितना? ये हो गया टू पाई आर, और आर की वैल्यू कितनी है? फाइव है, तो आंसर कितना हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका ten pi. Okay, unit unit से आपको मतलब नहीं है, आपको सीधे टेन पाई, यदि यूनिट की बात की जाए तो सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेंटीमीटर ये हो जाएगा, ठीक है ना। अगला देखिए sine inverse x plus cos inverse x की वैल्यू कितनी होती है? पाई बाई टू, और पाई बाई टू का डायरेक्टली इंटीग्रेशन कर दोगे तो कितना आ जाएगा? Pi x by two plus कितना? सी। तो ये था इसका इंटीग्रेशन हो गया। अगला है, अगला क्वेश्चन है कि तीन कोटि वाले किसी अवकल समीकरण में विशिष्ट हल में उपस्थित स्वेच्छ अचरों की संख्या। देखो विशिष्ट हल बोला गया है, विशिष्ट हल मतलब कि क्या? पर्टिकुलर सोल्यूशन, और पर्टिकुलर सोल्यूशन में कोई भी स्वेच्छ अचर नहीं होता है, तो इसलिए इसका आंसर कितना आएगा? जीरो आएगा, क्योंकि विशिष्ट हल, विशिष्ट हल, देखिए स्वेच्छ अचर किसमें होते हैं? सामान्य हल में होते हैं, विशिष्ट हल में कोई स्वेच्छ अचर नहीं होता है, इसलिए इसका आंसर कितना आ जाएगा? जीरो। अगला, त्रिभुज की तीन भुजाओं को क्रम में लेने पर उसका सदिश योग जीरो होता था। मैंने क्लास में बताया था कि vector A B plus vector B C plus vector A C, जो तीनों का सम होता है लगातार क्रम में, ए से बी, बी से, सॉरी यहाँ पे ए सी लिख दिया मैंने, ए सी ए लिखना पड़ेगा मुझे, A B plus B C plus C A, A से लेके बी, बी से लेके सी, सी से लेके ए, जो तीनों का लगातार योग होता है वो कितना होता है? जीरो होता है। अगला, एक्स अक्ष तथा वाई अक्ष तथा जेड अक्ष की कोसाइन क्रमशः है। देखिए ये तो बड़ा क्वेश्चन है, आपको एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष की कोसाइन लिखनी थी, तो थोड़ा सा ऐसे लिखना पड़ेगा। एक्स अक्ष की कोसाइन होती है zero one zero zero, Y अक्ष की कोसाइन होती है जीरो वन जीरो और जेड अक्ष की कोसाइन होती है जीरो जीरो वन, ऐसे लिखना पड़ेगा आपको, मतलब इसका आंसर बड़ा है। ओके यस, अगली ट्रिक तो गई लग गई इसमें, राजा रानी गए बाजार वाली जो मैंने आपको बताया था, तो ई की पावर एक्स ये जो होता है, है ना, ये होता है, ये होती रानी, और जिसके सिर पे ताज होता है वो क्या होती है? राजी, राजा। तो राजा रानी गए बाजार की ट्रिक लग गई इसमें, तो इस आंसर कितना आ जाएगा? ई की power x into f x. Okay, तो ये भी हो गया, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, ई की power x into f x. चलिए अगला देखते हैं। अगला है सही जोड़ी बनाइए। यस, तो देखिए टेन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है? टेन एक्स का आपको पता होगा लॉग सेक एक्स होता है, और लॉग सेक एक्स को ही क्या लिख सकते हैं? माइनस लॉग का कॉस एक्स लिख सकते हैं। तो फर्स्ट का एफ हो गया है। कॉट एक्स का कितना होता है? लॉग साइन एक्स होता है। सेक एक्स का इंटीग्रेशन कितना होता है? Log of sec x plus tan x हुआ करता है सेक एक्स का इंटीग्रेशन। कॉसेक एक्स का कितना हुआ करता है? कॉसेक एक्स का होता है log of cosec x minus cot x.
और इसको सॉल्व कर दो तो ये कॉस स्क्वायर एक्स हो जाएगा और ये माइनस साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा। और cos square x minus sine square x कितना होता है? कॉस टू एक्स देखो कैसे हल होगा ये। ऊपर से ऊपर कॉस इंटू कॉस एक्स कितना हो गया? कॉस स्क्वायर एक्स और minus sine x into sine x कितना हो गया? साइन स्क्वायर एक्स कुछ बच्चे तो यही सोच रहे होंगे, इसके बाद क्या होगा? भाई ये फॉर्मूला होता है किसका फॉर्मूला था? कॉस टू एक्स का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा। साइन टू एक्स का एक्स के सापेक्ष, भाई साइन टू एक्स का एक्स के सापेक्ष अवकलज क्या होगा भाई? टू कॉस टू एक्स साफ़ दिख रहा है। D by d x of किसका बोल रहा है? साइन टू एक्स का। तो डंडा मेथड लगेगी, सबसे पहले साइन पे डंडा चलेगा तो इसका कितना हो जाएगा? कॉस टू एक्स फिर टू एक्स पे डंडा चलेगा तो कितना हो जाएगा? टू। तो आंसर कितना आ गया इसका? टू कॉस टू एक्स इसका आंसर हो गया। चलिए तो ये सारे के सारे हो गए। अगला चलते हैं, देखिए अगला जो क्वेश्चन आया हमारा ये है, एक शब्द में उत्तर दीजिए। Okay what is trivial relation? Okay देखिए ट्राइबल रिलेशन क्या हुआ करता है, तुच्छ संबंध किसे कहते हैं? देखिए तो ये क्वेश्चन जो है किताब के अंदर से अदरवाइज बिल्कुल घुस करके पूछा गया है, या शायद ये मैं कह सकता हूँ कि इस क्वेश्चन में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है, ये क्वेश्चन को बोनस भी किया जा सकता है। तुच्छ संबंध क्या कहते हैं? देखिए दो प्रकार के संबंध को तुच्छ संबंध कहते हैं। एक आर बराबर होता है एम्प्टी रिलेशन, एम्प्टी मतलब कुछ नहीं होता, और दूसरा आर बराबर होता है ए क्रॉस बी, जिसको हम बोलते हैं सार्वभौमिक रिलेशन, यूनिवर्सल रिलेशन। तो इन दो प्रकार के रिलेशन को, ये दो प्रकार के जो रिलेशन होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं? तुच्छ संबंध बोलते हैं। एक होता है कौन सा? एम्प्टी रिलेशन यानी कि रिक्त रिक्त संबंध, और दूसरा होता है का सार्वभौमिक संबंध। तो ये दो संबंध जो होते हैं ये क्या कहलाते हैं आपके? ये कहलाते हैं आपके तुच्छ संबंध। अगला देखिए sine inverse one by two का मान ज्ञात करने को बोला गया। बहुत ही सिंपल है, sine inverse one by two का मान कैसे हो जाएगा? साइन इनवर्स ये अंदर बैठा हुआ है कितना? साइन पाई बाई फोर, तो साइन से साइन कैंसिल हो गया, आंसर कितना आ जाएगा? पाई बाई फोर। अगला स्तंभ आव्यूह किसे कहते हैं? ऐसा आव्यूह जिसमें कि केवल एक ही स्तंभ पाया जाए उसको हम स्तंभ आव्यूह कहते हैं। ओके, जिसमें एक ही स्तंभ हो, ओके, उसको स्तंभ आव्यूह कहते हैं। सदिश i cap plus j cap plus k cap का परिमाण ज्ञात कीजिए, बहुत ही सिंपल है, वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर कितना आ जाएगा दोस्तों? रूट थ्री आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन कहा गया है कि पी ए इतना दिया है, पी बी इतना दिया गया है, और साथ ही साथ कहा गया है कि ए और बी स्वतंत्र घटनाएँ। भाई सबसे पहले आप ए और बी स्वतंत्र घटनाएँ हैं तो ए इंटरसेक्शन बी निकाल लीजिए, कितना निकलेगा आपको पता है, कल पढ़ाया था मैंने, P A into P B. Okay, और P A into P B का मतलब zero point three into zero point four that is equal to चार गुणे तीन हो गया बारह, तो ये आ जाएगा कितना? Zero point one two. Okay, zero point one two ये आ गई अपने पास में जीरो पॉइंट वन टू, ये आ चुका है पी ए इंटरसेक्शन बी, ये है P A intersection B equal to zero point one two, P A intersection B equal to zero point one two. अब आपको बताना है कि पी बी ऑब्लिक ए का मान क्या होगा। P B oblique A is equal to P A intersection B upon P B, upon कितना हो गया पी बी, तो देखिए ऊपर कितना आएगा जीरो पॉइंट वन टू आएगा और नीचे कितना आएगा पी बी मतलब जीरो पॉइंट फोर आएगा। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं, देखिए कैसे सॉल्व होगा ये। इसको सॉल्व करने के लिए आप देखिए ऊपर 12 ले लीजिए, नीचे 4 ले लीजिए, 12 का नीचे डेसिमल ब्रेक करोगे कितना आएगा 100, और नीचे इसका कितना आएगा 10, 4 से हो गया कितने बार तीन बार, और 0 से 0 कैंसिल, तो आंसर कितना आ गया थ्री बाई टेन मतलब कि जीरो पॉइंट थ्री। तो ये जो आंसर आपके पास आया है, है ना, इसका आंसर ये कितना आया है? 0.3 बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है तो इसका आंसर कितना आ गया? 0.3 अगला क्वेश्चन देखिए सिक्स्थ वाला sec inverse x plus cosec inverse x इसकी वैल्यू कितनी होती है? पाई बाई टू और cosec pi by cos pi by two कितना होता है? ज़ीरो तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? ज़ीरो चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि एक उत्पाद की एक्स इकाइयों में से प्राप्त कुल आय इतनी दी गई है आपको three x square plus thirty six x plus five आपको एक्स इक्वल टू फिफ्टीन पर सीमांत आय ज्ञात करनी तो सो सिंपल क्या करो सबसे पहले आर डैश एक्स निकालो आर डैश एक्स ठीक है मैं पेन चेंज करता हूँ जिससे कि आपको समझ में आए। तो आर डैश एक्स क्या निकलेगा, देखो आर डैश एक्स इसका निकल जाएगा six x plus thirty six six x plus thirty six. अब आपको x की वैल्यू पंद्रह पे निकालनी है तो r की वैल्यू आपको डैश में कितना रखोगे, x की वैल्यू पंद्रह तो पंद्रह गुणे छः कितना हो गया नब्बे और प्लस कितना हो गया थर्टी सिक्स, तो आंसर कितना आ गया वन ट्वेंटी सिक्स। तो इसका करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स, because ये नब्बे हो जाएगा और ये थर्टी सिक्स, तो your correct answer will be one twenty six. Okay done. तो ये थी हमारी पूरी की पूरी ऑब्जेक्टिव जो पार्ट हमारा था, है ना। और और अच्छा अभी फोर्थ हुआ है, एक और पार्ट इसमें बचा हुआ है, सत्य असत्य, चलिए जल्दी वो भी देख लेते हैं क्या है वो। देखिए कह रहा है पहला कि अवकल समीकरण इतने में इसकी कोटि दो है। देखो सबसे बढ़िया, देखो यहाँ पे इसको दो बार आपने डिफरेंशिएट किया तो एग्जैक्टली यहाँ पर जो कोटि है इसकी क्या बनेगी, यहाँ पर देखिए ये ये दो पावर है, यहाँ पर हाईएस्ट पावर दो है तो इसकी कोटि यहाँ पर दो है, बिल्कुल सही है, तो इसका ये होगा सत्य। ओके ये क्या हो गया, सत्य होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि इसमें कह रहा है कि इनके और इनके बीच का एंगल 60 डिग्री है, तो निकाल लेते हैं। फॉर्मूला क्या होता है, देखिए एंगल निकालने का फॉर्मूला लगा दीजिए cos theta is equal to A dot B upon mod A mod B, ये फॉर्मूला लगा दीजिए तो आपको आंसर आ जाएगा। तो देखो कैसे होगा ए डॉट बी, वन इसका कोफिशिएंट इसके गुणांक इसके गुणांक का मल्टीप्लाई कर दो, वन इंटू वन वन हो गया, और फिर one into minus one minus one हो गया, और फिर minus one into minus one minus one हो चुका है, ठीक है ना। ये minus one into plus one minus one हो गया। इसके बाद अंडर रूट ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपके पास में कितना, ये थ्री हो जाएगा, और ये भी आपको कितना दे देगा, थ्री दे देगा। वन से वन कैंसिल हो चुका है और आपके पास में कितना आ गया, वन अपॉन कितना हो गया, थ्री हो गया, माइनस वन अपॉन थ्री। तो कह रहा है इनके बीच का एंगल सिक्सटी डिग्री, बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर सिक्सटी डिग्री एंगल होता तो कॉस सिक्सटी डिग्री और आता, और कॉस सिक्सटी डिग्री कितना होता, वन बाई टू। तो ये क्या हो गया, ये असत्य हो गया, ये क्या हो गया, असत्य हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि d by d x minus y equal to cos x का समाकलन गुणांक ई की पावर माइनस एक्स। देख लेते हैं समाकलन गुणांक क्या होता है, I F हुआ करता है इक्वल टू ई की पावर पी डी एक्स। तो ई की पावर पी की जगह कौन है यहाँ पे, माइनस वन है, माइनस वन का डी एक्स, बिल्कुल सही है, आंसर आया कितना, ई की पावर माइनस एक्स। तो ये क्या होगा, ये होगा सत्य होगा, ये कैसा होगा, ये सत्य होगा। तो ये भी सत्य हो चुका है, ऊपर वाला असत्य हो चुका है, ओके, और सबसे ऊपर वाला भी क्या हो चुका है, सत्य हो चुका है। चलिए आच्छादक फलन है तब, कह रहा अगला कि अगर एफ एक्स से वाई एक आच्छादन फलन है तो एफ का परिसर बराबर वाई होगा, बिल्कुल सही बात है। जो इसका परिसर होता है, फलन का जो परिसर, परिसर यानी जो रेंज होता है, रेंज किसके बराबर होता है, कोडोमेन के बराबर होता है। रेंज किसके बराबर होता है, कोडोमेन के बराबर यानी सहप्रांत के बराबर होता है। तो यही बात कही जा रही, तो ये भी क्या है, ये भी सत्य है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन को तो अपन ने कई बार लगाया है कि tan inverse one by two plus tan inverse one by three equal to tan inverse one upon five. तो इसको हमने कई बार सॉल्व किया है और ये आई थिंक ये इतना ही आता है। चलिए इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो tan inverse one by two plus one by three upon one minus one by two into one by three. तो देखिए ऊपर कितना आ जाएगा, देखिए ऊपर आ जाता है तीन और दो पाँच, पाँच बटे छः, और नीचे कितना आ जाता है, यहाँ पे आ जाता है पाँच, और इधर पे कितना आ जाएगा छः। तो पाँच बटे छः से पाँच बटे छः कैंसिल हो जाता है, ओके। आ, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, कैंसिल हो जाएगा टेन इनवर्स वन में, यानी कि पाई बाई फोर बचेगा। तो यहाँ पे कितना दिया है, एक बटे पाँच, सॉरी, तो मतलब ये क्या हो गया, असत्य हो गया, ये क्या हो गया, असत्य हो गया, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अगर आपके पास दो मैट्रिक्स हैं, पहले का ऑर्डर एम क्रॉस एन है, दूसरे का ऑर्डर एन क्रॉस पी है, तो ए बी के गुणा होने के बाद ऑर्डर क्या होगा। तो पहले आप लिख लो किसको, एम क्रॉस एन, और दूसरे को लिख लिया क्या, एन क्रॉस पी। आपको पता है दोनों ये चीज़ें क्या होती है, वैलिड हो गया, और उसके बाद जो उत्तर आता है वो क्या होता है, एम क्रॉस पी। तो वाकई में एम क्रॉस पी ही उत्तर दिया गया, तो ये भी क्या है, सत्य है, ओके। तो आपने क्या देखा कुल मिलाकर कि पहला वाला जो है ट्रुथ निकल आया, दूसरा वाला जो है आपका पास फॉल्स आ गया, फिर ये भी ट्रुथ था यानी कि सत्य था, ये भी ट्रुथ था आपका, ये भी सत्य था, ये फॉल्स निकल गया और ये क्या निकल गया, ट्रुथ निकल गया। तो ये सारे के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमने इस पार्ट में कर दिए हैं। अगले क्रम में बच्चों मैं लेकर के आऊँगा इसका सब्जेक्टिव एनालिसिस। आप लोग मुझे बताइए कैसा लगा आपको सोल्यूशन इसका, ओके, और आपके एक्सपेक्टेड कितने मार्क्स आ रहे हैं मुझे बताइए। Thank you so much for being with Lokesh sir unlimited study zone. Bye bye.